दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। दो हफ्ते बाद करीब 10 करोड़ किसानों के खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम की 2000 के रूप में अगली किस्त आनी शुरू हो जाएगी। हर साल मोदी सरकार किसानों के खाते में सीधे 6000 रुपये तीन किस्तों में भेजती है। केंद्र सरकार ने इस योजना को 24 फरवरी 2019 को शुरू किया था। अब तक किसानों को 5 किस्त मिल चुकी है और छठी किस्त 1 अगस्त से आनी शुरू हो जाएगी आपके बैंक अकाउंट में। बिहार में महामारी के बढ़ते संक्रमण के बीच राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। नीतीश सरकार ने बिहार में एक बार फिर से लॉकडाउन करने का फैसला किया है। संक्रमण की रोकथाम को लेकर राज्य सरकार ने बड़ा निर्णय लेते हुए एक बार फिर से संपूर्ण यानी कि पूरे बिहार में लॉकडाउन लागू कर दिया है, जिसके बाद अब बिहार में 16 जुलाई से 31 जुलाई तक टोटल लॉकडाउन रहेगा। KDB LIVE ने इस बात की पहले ही उम्मीद जताई थी कि पूरे बिहार में फिर से लॉकडाउन किया जा सकता है, क्योंकि कुछ दिन पहले KDB LIVE चैनल के द्वारा एक सर्वे किया गया था। इस सर्वे में हजारों लोगों ने वोट किया था, जिसमें से 71% लोगों ने दोबारा लॉकडाउन लगाने के पक्ष में वोट किया था। दूसरी तरफ 22% लोगों ने लॉकडाउन नहीं लागू करने के पक्ष में वोट किया था, जबकि 7% लोग किसी भी वोट से इनकार किया है। और अब सरकार ने इस संबंध में फैसला ले लिया है। लॉकडाउन के दौरान निर्माण कार्य पर रोक नहीं होगी, बाकी सभी सेक्टर में पहले की तरह लॉकडाउन रहेगा। बिहार में संक्रमितों की संख्या बढ़ने पर नियंत्रण को लेकर सरकार ने बिहार में लॉकडाउन की घोषणा की है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से रिकॉर्ड में देखा जाए तो भारी संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं बिहार में। सीएम आवास से लेकर डिप्टी सीएम के आवास तक ये बीमारी दस्तक दे दिया है। बिहार में संक्रमण का दौर लगातार भयावह होता जा रहा है। इस कड़ी में बिहार बीजेपी के 75 नेता पॉजिटिव पाए गए हैं। जिन नेताओं को इस बीमारी ने अपनी गिरफ्त में लिया है, उनमें संगठन के महामंत्री नागेंद्र जी, प्रदेश महामंत्री दिनेश कुमार, प्रदेश उपाध्यक्ष राजेश कुमार, राधा मोहन शर्मा समेत बीजेपी के कई बड़े नेता शामिल हैं। बिहार में ऐसा पहली बार देखा जा रहा है कि सियासी गलियारों में इतनी तादाद में पॉजिटिव केस मिले हैं। दरअसल बिहार में इसी साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं। इसको लेकर पार्टी के नेता लगातार अपने दफ्तर में मीटिंग कर रहे थे। बीजेपी की यह बैठक पटना में स्थित पार्टी कार्यालय में चल रही है, जिसमें लगातार कई बड़े नेता भाग ले रहे थे। पार्टी के वरिष्ठ नेता के वर्चुअल रैली का कार्यक्रम चल रहा है। ऐसे में आंशिक जाहिर की जा रही है कि नेताओं के एक स्थान पर जुटान की वजह से ही बीजेपी मुख्यालय में इतनी भारी मात्रा में पॉजिटिव मरीज मिले हैं। नेपाल से आने वाली नदियों का जलस्तर तराई क्षेत्र में भारी बारिश के कारण बढ़ने लगा है।
इसके कारण कोसी और सीमांचल के जिलों में बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है। भागलपुर में कोसी के कटाव के कारण नौगछिया क्षेत्र के कई गांव में खतरा मंडराने लगा है। वहीं अररिया और किशनगंज के करीब सौ गांव में पानी घुस गया है। इन जिलों के करीब साठ से सत्तर हजार लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। खगड़िया में बागमती उफान पर है और चौथम प्रखंड के दियारा इलाके में पानी फैल गया है। हजारों एकड़ में लगी फसलें डूब गई है। कटिहार में महानंदा का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। महानंदा के बायो तटबंध पर दबाव बढ़ गया है। अररिया होकर नेपाल से आने वाली करीब एक दर्जन छोटी बड़ी नदियां बकरा, परमान, रतुआ, नूना, घाघी, कनकई, भलुआ, लोहंदरा, बरजान, लवकटरिया आदि नदी निकलती है। इन नदियों का जलस्तर बढ़ने से सत्तर से अधिक गांवों में पानी घुस गया है। पचास हजार लोग आवागमन की समस्या से जूझ रहे हैं। जिला आपदा प्रबंधन पदाधिकारी शंभू कुमार ने कहा है कि बाढ़ से निपटने में जिला प्रशासन सक्षम है। किशनगंज जिले के दिगल बैंक और टेरागाछ प्रखंड के कई गांवों में पानी घुस गया है। इससे करीब दस हजार लोग प्रभावित हुए हैं। सुपौल में कोसी तटबंध के बाहर छोटी छोटी नदियों में जलस्तर बढ़ने लगा है। इसके कारण निर्मली और मधुबनी जिले के लोखी अंचल के तकरीबन तीन दर्जन से अधिक गांवों में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई है। बिहार में संक्रमण की रफ्तार रुकने का नाम नहीं ले रही है। इससे बिहार में रहने वालों की जिंदगी प्रभावित हो रही है तथा लोग खुद को डरा हुआ महसूस कर रहे हैं। महामारी के इस बढ़ते प्रभाव को देखते हुए सीएम नीतीश कुमार ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। बिहार में नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को बहुत जल्द एक अच्छी खबर मिलने वाली है, क्योंकि बिहार के पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिव के पाँच हजार पदों पर नियुक्ति होने वाली है। इसके लिए लगभग पूरी तैयारी कर ली गई है। खबर के मुताबिक इन पदों के लिए ग्रेजुएट उम्मीदवार आवेदन कर सकेंगे। साथ ही साथ कंप्यूटर से स्नातक करने वाले लोगों को भी मौका दिया जा सकता है। हालांकि विभाग में इसको लेकर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, लेकिन बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। मिली जानकारी के अनुसार पंचायती राज विभाग में पाँच हजार पद खाली हैं। इन पदों पर भर्ती करने की तैयारी चल रही है। सरकार ने भर्ती करने का आदेश भी जारी कर दिया है। जो छात्र नौकरी करना चाहते हैं वे इस पर नजर बनाए रखें, क्योंकि जुलाई के अंत तक नोटिफिकेशन आ सकता है। उम्मीद है कि बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले भर्ती की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। देश के सात करोड़ से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड धारकों के लिए ये जरूरी खबर है कि अगर 48 दिन के अंदर किसानों ने केसीसी यानी कि किसान क्रेडिट कार्ड पर लिया गया पैसा वापस नहीं किया गया तो उन्हें चार की जगह सात फीसदी ब्याज देना पड़ेगा। खेती किसानी के लोन पर सरकार ने इकतीस अगस्त तक पैसा जमा करने की मोहलत दी है। इसके अंदर पैसा जमा करने पर किसानों को चार परसेंट ब्याज लगेगा, जबकि बाद में जमा करने पर सात फीसदी की दर पर वापस होगा। आमतौर पर केसीसी यानी कि किसान क्रेडिट कार्ड पर लिए गए लोन को इकतीस मार्च तक वापस करना होता है। इसके बाद किसान फिर अगले साल के लिए पैसा ले सकता है। जो किसान समझदार हैं वह समय पर पैसा जमा करके ब्याज में छूट का लाभ उठा लेते हैं।
बिहार में नौकरी करने वाले नियोजित शिक्षकों के लिए अच्छे दिन आ गए हैं। जी हां, क्योंकि विभाग ने इनके लिए सेवा शर्त का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। अब इन शिक्षकों को बहुत जल्द सेवा शर्त का लाभ मिल सकता है। इसके तहत शिक्षकों को कई तरह की सुविधाएं मिलती है, जिनमें से नंबर वन विभाग द्वारा जारी दिशा निर्देश के मुताबिक बिहार में नियोजित शिक्षकों को सेवा शर्त के तहत ट्रांसफर का लाभ मिलेगा। शिक्षक अब अपना कहीं भी ट्रांसफर करा सकते हैं। नंबर दो, बिहार में नियोजित शिक्षकों को सरकारी सेवाओं की तरह एसीपी का लाभ भी प्राप्त होगा। नंबर तीन, मिली जानकारी के मुताबिक नियोजित शिक्षकों को अन्य विभाग की तरह प्रमोशन मिलेगा। नंबर चार, आपको बता दें कि बिहार में नौकरी करने वाले नियोजित शिक्षकों को सेवाकालीन ट्रेनिंग मिलेगी। नंबर पांच, इन्हें सामान्य टीचर की तरह सभी प्रकार के सरकारी लाभ प्राप्त होंगे। हैंड सैनिटाइजर पर अठारह फीसदी की बजाय बारह फीसदी जीएसटी लगाने की व्यापारियों की मांग पर राहत मिलने के आसार फिलहाल कम हैं। सूत्रों के जरिए मिली जानकारी के मुताबिक विभाग की तरफ से इस बारे में जल्द ही नया नोटिफिकेशन जारी कर की सफाई दी जा सकती है। तमाम सैनिटाइजर मैन्युफैक्चर अलग अलग फॉर्म से लगातार वित्त मंत्री से इस पर अठारह फीसदी की बजाय बारह फीसदी जीएसटी लगाने की मांग कर रहे हैं। कारोबारियों की दलील है कि इस उत्पादन पर इतना ही जीएसटी लगाया जाना चाहिए। इसके पीछे वजह बताते हुए वह कहते हैं कि क्योंकि इसका इस्तेमाल मेडिकल कार्यों में होता है, इसलिए इस पर बारह फीसदी जीएसटी ही लगाया जाना चाहिए। मौसम विभाग के अनुसार 19 जुलाई तक बादल बरसने का अनुमान है, जिसके चलते बिहार और झारखंड के लिए अलर्ट जारी किया गया है। यूपी के पश्चिमी और मध्य हिस्से में अगले 48 घंटे तक गरज चमक के साथ बारिश की संभावना जताई गई है, जबकि दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के पश्चिमी भाग में आज मौसम शुष्क और गर्म रहने के आसार हैं। जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों इलाकों में आज मौसम सुहाना बने रहने के आसार जताए गए हैं। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली लगातार भारत विरोधी बयान दे रहे हैं। इस बार फिर उन्होंने विवादित बयान देते हुए भारतीय आस्था को चुनौती दी है। केपी ओली ने दावा किया है कि भगवान राम का जन्म स्थान अयोध्या नेपाल में है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि भगवान राम नेपाली थे। केपी ओली ने दावा किया है कि अयोध्या एक गांव है जो बीरगंज के पश्चिमी में स्थित है। भारत में बसी अयोध्या असली अयोध्या नहीं है, वो अयोध्या नकली है। उनके इस दावे को लेकर जहां भारत में भारी नाराजगी जताई गई है, वहीं नेपाल के भीतर भी ओली के दावे को सिरे से खारिज किया जा रहा है। हालांकि इस मुद्दे पर वे अपने ही घर में घिर गए हैं। पीएम ओली के हिंदू धर्म से जुड़े बयान के बीच नेपाल को हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग करने वाले संगठन फिर से सक्रिय हो गए हैं। सीबीएसई की दसवीं कक्षा का रिजल्ट आज जारी किया जाएगा। एचआरडी मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि सीबीएसई की दसवीं कक्षा के नतीजे आज जारी होंगे। मैं सभी विद्यार्थियों को शुभकामनाएं देता हूं। गौरतलब है कि इससे दो दिन पहले सीबीएसई ने बारहवीं कक्षा के नतीजे घोषित किए हैं। इस साल सीबीएसई के बारहवीं कक्षा के रिजल्ट की मेरिट जारी नहीं की गई है। हालांकि अभी ये जानकारी नहीं मिली है कि आज जो सीबीएसई दसवीं का रिजल्ट जारी किया जाएगा वो किस टाइम जारी किया जाएगा, समय नहीं बताया है। एचआरडी मंत्री ने भी रिजल्ट के समय जानकारी नहीं दी है।
बिहार और बंगाल में विधानसभा चुनाव को देखते हुए बीजेपी अपनी राष्ट्रीय टीम का गठन कर सकती है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा इस महीने अपनी नई राष्ट्रीय टीम का ऐलान कर सकते हैं। माना जा रहा है कि बीजेपी राष्ट्रीय टीम में इस बार कुछ एकदम नए चेहरों को जगह मिल सकती है। हालांकि अमित शाह की टीम से ज्यादातर लोग भी नड्डा की टीम में बने रहेंगे। खासकर बिहार और बंगाल के नेताओं पर फोकस किया जाएगा। बिहार विधानसभा चुनाव और बंगाल विधानसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी अपनी रणनीति में बदलाव कर सकती है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा अपनी टीम का गठन कर सकते हैं। माना यह जा रहा है कि इस टीम में बिहार और बंगाल के नेताओं को तरजीह दिया जाएगा ताकि इसका फायदा इन दोनों राज्यों में मिल सके। बिहार बीजेपी के नेता इसे मानने को तैयार नहीं है कि टीम का गठन कब होगा, लेकिन वो ये जरूर मानते हैं कि उनके नेता और कार्यकर्ता बिना पद के भी चुनाव के लिए अक्सर तैयार रहते हैं। वैसे ये विशेष अधिकार जेपी नड्डा का मानते हैं। बिहार के राजनीतिक और प्रशासनिक महकमे से जुड़े लोगों के पॉजिटिव होने की खबरें लगातार सामने आ रही है। इसी कड़ी में बिहार के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी भी संक्रमित पाए गए हैं। इसके साथ ही ये खबर है कि बिहार के मुख्य सचिव सेल में संक्रमण फैल चुका है। मिली जानकारी के अनुसार सेल के पांच कर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं। आपको बता दें कि पटना समाहरणालय में भी संक्रमण ने दस्तक दे दी है। यहाँ भी चौदह कर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनमें नौ क्लर्क और पांच सुरक्षा कर्मी शामिल है। सभी को आइसोलेशन सेंटर भेज दिया गया है। इस बात की पुष्टि डीएम कुमार रवि ने की है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को लेकर एक बार फिर से बिहार की सियासत गर्मा गई है। दरअसल लालू प्रसाद यादव की एक तस्वीर वायरल हुई है, जिसमें वे जेल में झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और कांग्रेस प्रवक्ता के साथ बैठे हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीर में लालू प्रसाद यादव भी किसी से मोबाइल पर बात करते हुए नजर आ रहे हैं। राजद सुप्रीमो की इस वायरल होती तस्वीर पर उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट करके हमला बोला है। सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि लालू प्रसाद यादव जेल में रहेंगे या जमानत पर बाहर आएंगे, इसका फैसला कोर्ट को तय करना है, लेकिन कुछ लोग न्यायपालिका पर राजनीतिक दबाव बना रहे हैं। राजद समर्थक एक दल ने संक्रमण के बहाने राजनीतिक और सामाजिक बंदियों को पैरोल या फिर जमानत पर छोड़ने की अपील करते हुए लालू प्रसाद यादव को भी रियायत देने की मांग की है। बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए सूबे में राजनीतिक दलों के बीच सियासी रस्साकशी शुरू हो गई है। दिलचस्प बात यह है कि ये रस्साकशी विपक्षी दलों से ज्यादा सरकार में साझेदार बने राजनीतिक दलों के बीच चल रही है। इसकी एक बानगी बीजेपी नेता गिरिराज सिंह के एक बयान के बाद देखने को मिली है। दरअसल अपने बयानों से सुर्खियों में रहने वाले गिरिराज सिंह ने कहा है कि जनसंख्या वृद्धि हमारे देश के लिए बड़ी चुनौती बन गई है। अगर हमें विकसित राष्ट्र बनाना है तो जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाना होगा। बस यही बयान बिहार सरकार में बीजेपी की सहयोगी पार्टी जेडीयू को भी चुभ गया। गिरिराज सिंह के इस बयान को लेकर जेडीयू के नेता खुलकर गिरिराज सिंह के सामने आ गए हैं। जेडीयू के एमएलसी खालिद अनवर ने यहां तक कह दिया है कि गिरिराज सिंह नॉन सीरियस बयान देते हैं, उनके बयान का कोई मतलब नहीं है। इस तरीके से बयान देकर गिरिराज सिंह को समाज का माहौल खराब करना नहीं चाहिए।
बिहार में बड़े पैमाने पर पुलिस अफसरों का तबादला किया गया है। विभाग ने ट्रांसफर की लिस्ट जारी कर दी गई है। दरअसल ये आदेश पदाधिकारियों के छह साल पूरा हो जाने को लेकर जारी किया गया है। जिन अधिकारियों का तबादला किया गया है उनमें बड़े स्तर पर रेल पुलिस में फेरबदल किया गया है। कई पदाधिकारी को इधर से उधर किया गया है। बिहार में रेल पुलिस ने 123 पुलिस अधिकारी का तबादला कर दिया है। इसको लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। बिहार पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे की पहल पर एक बच्ची को उसके जन्मदिन के अवसर पर केक भिजवाया गया। जी हां, मुंगेर पुलिस अधीक्षक लिपि सिंह ने बताया कि पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे के द्वारा सूचित किया गया था कि मुंगेर जिला के अंतर्गत हवेली खड़गपुर अनुमंडल के रौठा गांव में एक बच्ची का जन्मदिन है तथा लॉकडाउन के कारण बच्ची के घर वाले को केक नहीं मिल रहा था। पुलिस अधीक्षक ने खड़गपुर थाना अध्यक्ष को बच्ची के घर केक पहुंचाने का निर्देश दिया। डीजीपी की इस पहल के बाद बच्ची का जन्मदिन का केक पहुंचाया गया। केक पाकर बच्ची काफी खुश हुई। परिवार वालों ने पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे के प्रति धन्यवाद भी जताया है। सीबीएसई बारहवीं बोर्ड के रिजल्ट में निन्यानवे फीसदी अंक के साथ टॉपर बनी अनमिया ने पटना रीजन में जिले का मान बढ़ाया है। केंद्रीय विद्यालय के इस प्रतिभावान छात्र को सभी पांच मुख्य विषयों में निन्यानवे निन्यानवे अंक मिले हैं। पहली बार बारहवीं बोर्ड में जिले के टॉपर का अंक निन्यानवे फीसदी पहुंच गया है। अब तक अंठानवे फीसदी तक टॉपर के रिजल्ट का रिकॉर्ड जिले में रहा है। जिले ही नहीं, पटना रीजन में अपना परचम लहराने वाली आर्ट्स की छात्रा अनामिया को ट्यूशन की जरूरत भी नहीं पड़ी। टॉपर अनामिया की इस सफलता ने एक बार फिर से साबित कर दिया है कि स्कूल की पढ़ाई सबसे अहम पढ़ाई है। आपको बता दें कि अनामिया आगे की पढ़ाई भी करना चाहती है। झारखंड के खनिज संपदाओं का भंडार माना जाता है। अब राज्य में टंगस्टन जैसे महत्वपूर्ण तत्व के आकृति भंडार का पता चला है, जो भारत को इस मामले में आत्मनिर्भर बना सकता है। इससे चीन पर निर्भरता खत्म हो जाएगी। जी हां, गढ़वा जिले के सलतुआ इलाके में टंगस्टन के भंडार की जानकारी मिली है। जीएसआई ने केंद्र सरकार को इस भंडार के बारे में अवगत करा दिया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना पार्ट टू के तहत सरकार जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको भी पाँच किलो मुफ्त में गेहूं या फिर चावल और एक किलो चना नवंबर महीने तक दे रही है। सरकार ने देश की मौजूदा स्थिति और आगामी महीने में देश में होने वाले त्योहारों को देखते हुए इस योजना को नवंबर 2020 तक बढ़ा दिया है। लेकिन इसी बीच कुछ फर्जी राशन कार्ड से संबंधित मामले भी सामने आए हैं, जिन पर कई महीनों से किसी ने अनाज नहीं लिया है। मिली जानकारी के मुताबिक नकली राशन कार्ड के आधार पर राशन नहीं मिलेगा। साथ ही अगर किसी के राशन कार्ड पर पिछले तीन महीने से राशन नहीं लिया गया तो उस राशन कार्ड का वेरिफिकेशन करने और दूसरे औपचारिकताएं पूरी करने के बाद उसका नाम राशन कार्ड से काट दिया जाएगा। बिहार के ग्रामीण कार्य मंत्री शैलेंद्र कुमार संक्रमित पाए गए हैं। जी हां, मंत्री के करीबी सूत्रों ने बताया कि जांच रिपोर्ट में शैलेंद्र कुमार के संक्रमित पाए जाने के बाद तत्काल इलाज की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। मंत्री के संक्रमित पाए जाने के बाद अब उनके परिवार और कर्मचारियों की भी जांच कराई जा रही है। बिहार के मुंगेर जिले के जमालपुर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू से विधायक शैलेंद्र कुमार अनलॉक की प्रक्रिया शुरू होने के बाद हाल ही में अपने विधानसभा क्षेत्र में गए थे। शैलेंद्र कुमार नीतीश कुमार मंत्रिमंडल के दूसरे ऐसे मंत्री हैं जो संक्रमण की चपेट में आ गए हैं।
राजधानी पटना से सटे बिहटा में स्थित नौवें वाहिनी एनडीआरएफ मुख्यालय इस बार बिहार में बाढ़ को लेकर पूरी तरीके से तैयार है। एनडीआरएफ के कमांडर विजय कुमार सिन्हा ने बताया कि सोलह टीमों को संभावित बाढ़ के खतरे के मद्देनजर बिहार राज्य के अलग अलग जिलों में तैनात किया गया है। उन्होंने ये भी बताया कि बिहार राज्य आपदा प्रबंधन विभाग की मांग और एनडीआरएफ नई दिल्ली की सहमति से नौवीं वाहिनी एनडीआरएफ की कुल बारह टीमों को अभी बिहार राज्य के कटिहार, अररिया, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, मोतिहारी, बेतिया, नालंदा, छपरा के अलावा पटना जिले में चार टीमों को रिजर्व में रखा गया है। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहीं तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।